आज के इस वीडियो में हम बनाएंगे designer neck. तो बहुत ज़्यादा आसान तरीका होगा। सबसे पहले मैंने kurti को कट कर कर रख लिया है। उसके बाद यहाँ पर देखिए सलवार की जो पट्टियाँ बची होती हैं वो मैंने इस तरीके से ले ली हैं। दो पट्टियाँ हैं, ये तकरीबन थ्री इंच की होगी। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपने नेक का निशान लगाना है, जैसे कि ढाई इंच का मैं नेक की चौड़ाई रख रही हूँ और सिक्स इंच की लेंथ रख रही हूँ नेक की। तो नॉर्मल साइज़ है ये, आप इससे बड़ा या छोटा करना चाहते हो नेक तो बना सकते हो। अब हम यहाँ पर नेक का नेक का मैंने निशान लगा लिया है, आप कोई सा भी शेप दे सकते हो। उसके बाद यहाँ पर देखिए जो हम योक कटिंग करेंगे तो योक की लेंथ मैं यहाँ पर ट्वेल्व इंच की रख रही हूँ। अब ट्वेल्व इंच पर ऐसे निशान लगा लें जहाँ तक आपकी कमर हो, तेरह चौदह जितना भी आपकी कमर तक ये निशान आपने लगाना है। तो मैंने यहाँ पर ट्वेल्व इंच का निशान लगा लिया है। अब ट्वेल्व इंच का निशान लगाने के बाद इस पट्टी को आपने इसके ऊपर इस तरीके से रखना है और इस पट्टी को हमें ट्वेल्व इंच से एक इंच ऐड करते हुए ही इसको कट करना है, यानी कि तेरह इंच की पट्टी हमें कट करना है। तो मैंने यहाँ पर बारह इंच का निशान लगा लिया है, उससे एक्स्ट्रा कट करते हुए ही मैं यहाँ पर कट करूँगी। देखिए मैं आपको दिखाऊँ, इतना हमारा निशान है और ये फैब्रिक मैंने इतना एक्स्ट्रा कट किया है। तो आप भी ऐसे ही कट कर लें। उसके बाद दूसरी पट्टी को रखें और बिल्कुल इसी के हिसाब से आपने कट कर देना है। दोनों पट्टी एक ही साइड साइज़ की हमें कट करना है। अब यहाँ पर देखिए जैसे कि नेक की चौड़ाई मैंने ढाई इंच की रखी थी और लंबाई सिक्स इंच की रखी थी, तो ये निशान आपने लगा कर रखने हैं। और उसके बाद ये हमने निशान लगा लिया है अपने नेक का पट्टी पर। अब यहाँ पर कुछ Potli button मैंने यहाँ बनाकर रखे हैं, तो इनको हम लगाएंगे जहाँ पर आपका नेक शुरू होता है यानी कि ख़त्म होता है यहाँ पर। तो यहाँ से आपने निशान लगाना है सीधी साइड की तरफ और उससे आधा इंच हटाते हुए ही आपने इन Potli button को इस तरीके से रखना है, क्योंकि हमारे नेक की सिलाई भी आएगी, थोड़ा बहुत बढ़ भी जाएगा वो, तो फिर आपने थोड़ी सी Potli button को हटाते हुए रखना है, उस तरीके से स्टिच कर देना है। तो कपड़े की सीधी साइड से यानी कि जो पोटली हमारी बनी हुई है वो कपड़े के अंदर की साइड रखी है। और यहाँ पर मैंने सिंगल बूट का यूज़ किया है, ये हमारा डबल बूट है यानी कि दो पैर हैं इसके, मैंने एक पैर वाला बूट यूज़ किया है। और यहाँ पर आपने सिलाई बड़े आराम से इस पर कर लेनी है। और उसके बाद दूसरी पट्टी को यहाँ पर रखें और पूरा ऊपर से नीचे तक इस तरीके से सिंगल बूट से ही हमें यहाँ पर सिलाई ऐसे लगा देनी है। तो अगर आप Potli button का यूज़ करते हो अपनी kurti में तब आपके पास ये सिंगल बूट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर नहीं है तो फिर आप ले लें, अगर सिलाई करते हो तो फिर आपके पास सिंगल बूट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। काफ़ी ज़्यादा इजीली ये मशीन की दुकान पर मिल जाता है, तो आप ज़रूर से ट्राई करें। और यहाँ पर देखिए बड़े आराम से सिलाई लग जाती है हमारी। और उसके बाद जब सिलाई ये ऐसे लग जाएगी तो ये देखिए बटन कितने ज़्यादा सुंदर लग गए हैं और कोई भी जो हमारी गंदगी थी इसमें वो अंदर की साइड चली गई है और फिनिशिंग के साथ हमने ये Potli button को लगा लिया है।
अब यहाँ पर जो भी धागे वगैरह हों उनको अच्छे से कट कर दें। अच्छा, जो साइड से हमारा फैब्रिक है वो हम सिंगल फोल्ड करते हुए यहाँ पर मैं कच्ची सिलाई लगा लूँगी ताकि हमें बाद में फ़ोल्ड करने की ज़रूरत ना पड़े। अगर आप फोल्ड करना नहीं चाहते हो तो फिर आप प्रेस से इसकी तह तोड़ लें इसी हिसाब से जितना भी आपने फोल्ड करना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने अच्छे से इसको फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद आपने देखिए प्रेस के साथ अच्छे से इसको सेट कर लेना है। अब यहाँ पर मैंने केवल नीचे की साइड इसको फोल्ड किया है, बराबर से जो साइडों से हमारी सिलाई है वो नहीं लगाई है। अब जो हमारी सिलाई हमने नेक पर लगाई थी वो अपने बाहर की साइड इस तरीके से निकाल दें और जो हमने अभी नेक पर निशान लगाया था ढाई इंच का और सिक्स इंच का, अब इन निशानों को दोबारा से आप डार्क कर सकते हो। और मैं राउंड शेप का नेक बना रही हूँ, डीप में बना रही हूँ, तो आप इस तरीके से डीप में या फिर Boat neck बना सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगता हो। तो उसका पहले से ही आपने निशान लगा करके रखना है जैसा भी आप नेक बनाना चाहते हो। उसके बाद ये हमारे कपड़े की उल्टी साइड है और जो हमारा योक है उसकी भी उल्टी साइड है, उस तरीके से रखें और सिलाई करने के बाद इसको सीधी साइड हमें टर्न कर देना है। तो मैंने अभी यहाँ पर सिलाई लगा ली है, कट्स भी लगा लिए हैं। और अब ये देखिए कुर्ती की सीधी साइड हमारा फैब्रिक फोल्ड होकर इस तरीके से आ जाता है। तो यहाँ पर आपने अच्छे से पहले फिनिशिंग के साथ इसमें प्रेस कर लेनी है और उसके बाद पिन कर कर यहाँ पे पिन अप कर कर हम यहाँ इसको अच्छे से सेट कर लेंगे और एक ही सिलाई से हम इस लेस को और इस योक को एक ही साथ ज्वाइन कर देंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर अच्छे से पहले प्रेस कर ली थी और पिन से अच्छे से कपड़े को सेट कर लिया था और फिर लेस लगाते हुए हमें इस तरीके से चारों तरफ मैंने अच्छे से ये लेस लगा दी है, कॉर्नर अच्छे से बनाए हुए हैं। इस तरीके से देखिए मैंने नॉर्मल सा नेक बना लिया है।
तो इस तरीके से हमने एक अच्छा सा नेक बना लिया है। बहुत ज़्यादा कम समय लगता है इसमें और अच्छा नेक बन जाता है। तो कम कपड़े में भी अगर हम बोलें तो कम कपड़े में भी ये नेक बन सकता है, यानी कि ये कम कपड़ा ही है। तो अगर आपके पास आ, कौड़ी कौड़ी कर कर अगर कपड़ा है, टूटी फूटी कौड़ी कर कर जैसे कि बोलते हैं, इस तरीके से अगर आपके पास कपड़ा है तो उसमें भी आप मुझसे भी अच्छा Neck design बना सकते हो एक आइडिया लेकर इस वीडियो के ज़रिए। तो कैसा लगा आज का वीडियो प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर से बताएं। और इस वीडियो में मैं आपको इतनी ज़्यादा मेहनत से ये लेस दिखाने की कोशिश कर रही हूँ क्योंकि जितनी ज़्यादा इसमें चमक थी I think video में उतनी ज़्यादा नहीं दिख रही है, तो बस वही दिखाने की मैं आपको बार-बार कोशिश कर रही हूँ। तो इंशाअल्लाह ताला आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, टेक केयर।